और अब स्वागत करते हैं आज के हमारे खास मैमान का रागवेंदर नाज जी हमारे साथ मौझूद है MD है Ladder Up Wealth Management की स्वागत रागवेंद जी आपका इस खास शो पर और आज आपके पसंदीदा सब्जेक्ट की बाचीत भी हो रहे हैं तो उमीद करते हैं हमारे बहुत सारे दर्शकों को clarity मिलेगी जब हम बात कर रहे हैं FD जैसे fixed income investments और fixed income instruments के बारे में तो सबसे पहले basic से शुरुआत करते हैं तो हमारे सभी दर्शकों के लिए आप ये बताईए कि जब हम ये बोलते हैं fixed income instruments कौन से होते हैं और fixed income निवेश इसके बारे में क्या बता सकते हैं आप हमारे दर्शकों को सक्षी कभी भी कोई निवेशक जब अपना पैसा किसी दूसरे को देता है तो उसकी एक सबसे पहली एक जरूरत होती है कि उसकी एक तो capital protector है इसने एक लाख रोपे दिये तो एक लाख वापिस आजाएं बैंक को दिये तो बैंक से आजाएं जब क्योंकि वो एक sacrifice कर रहा है अपनी liquidity को साल दो साल तीन साल के लिए उसको कुछ ना कुछ return आना चाहिए अगर वो return बुकता है और एक fix है जैसे जैसे bank interest देता है 7%, 8%, 9% का है तो उसी को fixed income instruments कहते हैं और ये बहुत बड़ा market बन चुका है हिंदुस्तान में क्योंकि banks में तो लोग अमूमन डालते रहते थे पुराने जमाने से fixed deposit में और 8-9% 10% का return कमाते थे post office था पर उसके अलावा भी बहुत सारे आयाम इस समय मौदूद है निवेशकों के लिए जहां पर वो fixed income returns प्राप्त कर सकते हैं अपने investments के लिए बिल्कुल तो ऐसमें रग्वें जी ये बताइए कि क्या बढ़ते हुए ब्याजदरों को देखते हुए निवेशकों को इस समय fixed income products में निवेश बढ़ाना चाहिए हाथ तो पहले तो देखे fixed income एक ऐसी जरूरत है जिसको नकारा नहीं जासा जा सकता है तो क्या है कि ब्याजदर कम हो या ज्यादा हो जिस जो आदमी जो एक retail निवेशक है जिसके पास पैसे कम है और या जो की थोड़ा low risk है जिस जो अपने अपने अपना जो उसका जो पूझी है उसको risk पे नहीं रख टालना चाहता उसके लिए fixed income हमेशा ही attractive option रहेगा और तो कम रेट हो या ज्यादा तो उससे फरक नहीं पड़ता पर हां क्योंकि अभी interest rate बढ़ गए हैं तो आज जो भी निवेशक निवेश करेगा fixed income में उसको एक या 2% extra return मिलेगा बनस्पत दो साल पहले जबी interest rate बहुत कम थे तो अभी attractive हो गए है fixed income जादा वीडियो पसंद आया तो हमें like comment share और subscribe जरूर करें